अभी रिसेंटली कमेंट सेक्शन में किसी ने पूछा था कि Isolate Protien ले चुका हूँ भैया लगातार तीन महीने और उसके बाद भी मेरे मसल्स गेन नहीं हो रहे हैं। और Iss Video Main बात करूंगा दो प्रोटीन्स के बारे में, एक तो concentrate and isolate. Isolate protein कब लिया जाता है? जब आप लैक्टोज इंटॉलरेंस हो, क्योंकि बहुत से लोगों को शुगर पचती नहीं है। एक लैक्टोज नाम की शुगर होती है दूध में, ठीक है, और उसका भी मिथ बना हुआ है। बहुत से लोगों को लगता है कि प्रोटीन मुझे डाइजेस्ट नहीं हुआ तो मैंने समझ लिया कि मुझे दूध ही डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। एक काम करना, आप नॉर्मली दूध पी के देखना, अगर आपको कुछ दिन तक लगता है मैं अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा हूँ तब मानना। वैसे ये केसेस लैक्टोज इंटॉलरेंस से रिलेटेड काफी ज्यादा हद तक कम देखे गए हैं। और आपको Isolate Protien इसलिए भी नहीं लेना because वो महंगा आएगा, और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मसल कोई एक दो महीने का काम नहीं है, तीन महीने का, थोड़ा टाइम लगता है गेन होने में। सो पैसों को भी बचा के चलिए, बजट बना के चलिए। ओके, अब बात करते हैं हम Concentrate Protien के बारे में। तो देखिए, आपको इस प्रोटीन में Isolate के मुकाबले थोड़े से फैट ज्यादा मिलेंगे, थोड़े से कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे। इससे कुछ नहीं होगा, दो चार नंबर ऊपर नीचे से। आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्टेप्स कर लो, थोड़ा सा वॉकिंग कर लो, जो आपकी कैलोरीज वगैरह एक्स्ट्रा गई है थोड़ी बहुत, वो आसानी से बर्न हो जाएंगी। क्या प्रॉब्लम पड़ रही है? अब सुनिए आप Concentrate Protien के फायदे। देखिए, इसे बॉडी डाइजेस्ट करने के लिए थोड़े एफर्ट लगाती है और यही एफर्ट्स आपके बहुत ज्यादा काम में आने वाले हैं, because जैसे कोई आपने हैवी फूड ले लिया प्रोटीन के लिए तो आपकी बॉडी उसे आसानी से डाइजेस्ट कर लेगी। और यहीं पर आप अगर Isolate ही Isolate लेते रहोगे तो ध्यान रखना, Isolate आसानी से एब्जॉर्ब हो जाएगा आपकी बॉडी में। इसकी वजह से आपकी बॉडी में एक प्रॉब्लम हो सकती है प्रोटीन से रिलेटेड। अगर कोई आपने फूड खाया तो उसे आसानी से ही डाइजेस्ट होना पड़ेगा, अगर नहीं हुआ तो समझ लीजिए पेट दर्द वगैरह। वही प्रोटीन की शिकायत की ये मुझे पच नहीं रहा है, ये पूरा का पूरा प्रोटीन पाउडर बेकार है, और जबकि यहाँ पर आपने मेन चीज तो नोटिस ही नहीं की, समझ रहे हो आप। और हाँ, एक और बात बोलना चाहता हूँ कि जितना भी प्रोटीन है पहले आप नॉर्मल फूड से कंज्यूम करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद अगर नहीं हो रहा है तब जाकर इन प्रोटीन सप्लीमेंट्स पे आइए, because आपको पता भी नहीं है जो आप प्रोटीन सप्लीमेंट ले रहे हो उसमें एक्चुअल में उतना प्रोटीन है भी या नहीं। और लास्ट में मुझे एक और पॉइंट ध्यान में आ गया, लोग बाग ये बोलते हैं कि जब भी आप कटिंग करो तो Isolate Protien को लेना चाहिए, जिससे आपकी बेहतरीन कटिंग होती है, आप बेसिकली ऋतिक रोशन बनने लगते हो। अच्छा, और यहीं पर अगर आप बल्किंग कर रहे हो तो आप नॉर्मल प्रोटीन ले सकते हो, जैसे कि आपका जो मैंने बताया Concentrate Protien, ये नॉर्मल प्रोटीन है, ठीक है। आप मुझे ये बताइए पहले कि प्रोटीन ये दोनों बने किससे हैं? दूध से ही बने हैं ना, बस लैक्टोज का फर्क है, वो आपको मैंने बता दिया किस तरीके से चेक करना है। और बात रही कटिंग और बल्किंग की, तो दोनों फेस में आपका Concentrate Protien आराम से यूज हो जाएगा, ठीक है। हाँ, एक मैटर और है कि जब आप स्टेज खेल रहे हो, किसी कंपटीशन की प्रेप कर रहे हो, तब आपका एक एक प्रोटीन, कार्ब, फैट ये मायने रखता है। तब हाँ, मैं ये कह सकता हूं कि आप Isolate की तरफ जाइए, बट आप अभी तो देखिए, अभी कौन सा आपको मिस्टर ओलंपिया खेलना है यार। और मैंने ऐसे प्रोटीन से रिलेटेड जो भी मिथ है उन पर और भी वीडियो बनाई है, आप जाकर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो।